हेलो एवरीवन तो अभी हम देखेंगे क्लास फोर का chapter one the Unsinkable ship. तो स्टार्ट करते हैं। On tenth April 1912 the largest luxury ship in the world set sail from Southampton in England to New York. तो 10 अप्रैल 1912 10 अप्रैल 1912 में एक लग्जरी, एक बहुत लग्जरी सी शिप वर्ल्ड में वो अपना जर्नी बिगिन करने वाली थी, अपना सफ़र जहाँ से उसको जाना था और उसको इंग्लैंड से न्यूयॉर्क के लिए जाना था। साउथहैम्पटन इन इंग्लैंड से वो न्यूयॉर्क के लिए जा रही थी वो शिप, और वो बहुत लग्जरी शिप थी और वो पूरी लग्जरी शिप थी इन द वर्ल्ड, मतलब सबसे बड़ी और लग्जरी, लग्जरी मतलब जैसे कि बहुत हाई फाई, हर फैसिलिटी और उसका कॉस्ट भी ज़्यादा हो। वो अपना जर्नी कहाँ से शुरू कर रही थी? इंग्लैंड से शुरू कर रही थी और कहाँ जा रही थी? न्यूयॉर्क के लिए जा रही थी वो शिप, और उसे सब टाइटैनिक बोलते हैं। She was called the Titanic. The word Titanic means huge, और टाइटैनिक का मतलब क्या होता है? ह्यूज मतलब बड़ा। This was her maiden voyage, that is her first voyage. She set out to cross the Atlantic Ocean and she was carried more than 2000 passenger. तो इसमें बोला गया है उसके उसका फर्स्ट जर्नी था, मतलब वो फर्स्ट टाइम जा रही थी, उसका फर्स्ट वोएज था, मतलब फर्स्ट टाइम वो ट्रैवल जा रही थी शिप, और उस उसको क्रॉस करना था अटलांटिक ओशन, और वो उसने मोर देन मतलब 2000 से ज़्यादा पैसेंजर्स को उसने लिया हुआ था। शिप में दो टू थाउजेंड से भी ज़्यादा पैसेंजर्स थे। शी कौन इसमें बोला जा रहा है? टाइटैनिक को बोला जा रहा है। तो उसने more than two thousand people को शिप ने शिप में थे। और वो the Titanic was like a floating town. Floating town जैसे कि मतलब टाउन की तरह फ्लोटिंग टाउन, देखिए यहाँ पिक्चर मैंने दिया देख दिया है, देखिए फ्लोटिंग टाउन मतलब देखिए यहाँ पूरे घर है फ्लोट कर रहे हैं, यहाँ वाटर है, तो उसे फ्लोटिंग टाउन बोला जाता है। ये देखिए यह घर है और टाउन पूरा एक साथ घर है टाउन की तरह, और नीचे पूरा वो है वाटर है, तो वैसे ही उसको भी फ्लोटिंग टाउन बोला जाता था। तो आगे देखते हैं। Everyone called the Titanic the finest ship in the world. Everyone was proud of her. She was tall as a building with 15 stories. Inside she was like a large hotel with grand staircases, dining room, shops and swimming pool. तो इसमें बोला गया है कि सब उसे Titanic the finest ship in the world, मतलब पूरा मतलब कंप्लीट शिप, मतलब उसमें हर फैसिलिटी थी, मतलब जैसे कि हर जो चीज़ होनी चाहिए वो सब थी। उसमें देखिए डाइनिंग रूम्स थे, शॉप्स थी, स्विमिंग पूल्स थे, स्टेयर केसेस, पता है ना, सीढ़ी, वो सब थी। और वो एक होटल की तरह लगती थी, एक बहुत बड़ा होटल में ये सब फैसिलिटी रहती है ना, तो सेम होटल जैसी ही थी, बट वो एक शिप थी। और सब उस पर मतलब एकदम फाइनल जो जो शिप में होना चाहिए वो सब फैसिलिटी थी। तो इसलिए उसको क्या बोला जाता था, finest ship in the world, मतलब पूरी कंप्लीट शिप थी वो, पूरे फैसिलिटी के साथ। और सब उसे प्राउड, मतलब बहुत सब उस पर प्राउड फील करते थे। वो किस पे, हर कौन यहाँ इन किस हर किसको बोला गया है, शिप को। तो सब उस बहुत प्राउड फील करते थे वो शिप पर। और वो एक बिल्डिंग की तरह थी, tall as building with fifteen stories. तो स्टोरीज मतलब फ्लोर्स, सोचिए वो एक बिल्डिंग क्या मतलब पंद्रह जो रहता है ना, फिफ्टीन फ्लोर्स की बिल्डिंग, उतनी बड़ी थी वो शिप। सोचिए कितनी बड़ी शिप थी। और उसमें हर फैसिलिटी थी। देखिए लार्ज होटल की जैसे एकदम थी, पूरा grand stairs, dining room, shops, हर फैसिलिटी थी वो शिप में। Everyone thought that Titanic could never sink. They are called the unsinkable ship. The shipbuilders were so, so sure of this that they put only a few lifeboat on the ships. तो इसमें बोला गया है कि सब बोलते थे टाइटेनिक को कि ये कभी डूबेगी नहीं, ये जो टाइटेनिक शिप थी ये कभी नहीं डूबेगी। सिंक मतलब डूबना। और सब उसे बोलते थे कि ये Unsinkable शिप है, मतलब वो कभी डूबने वाली शिप नहीं है, कभी ये शिप कभी ये डूबेगी नहीं। तो इसलिए उसको बोलते थे ये शिप कभी डूब, ये Unsinkable शिप बोला जाता है क्योंकि वो शिप कभी नहीं डूबेगी। और जो बनाए थे शिप बिल्डर्स थे, उनको इतना अपने पे विश्वास था कि उन लोग ने ना बहुत कम लाइफ बोट शिप में रखा था। लाइफ बोट का मतलब देखिए यहाँ दिया है, small boats carried on a ship to reuse passenger in a case in start sinking. मतलब अगर शिप डूब रही है तो सेफ्टी के लिए रखा जाता है ना, एरोप्लेन में भी रखा जाता है कि अगर एरोप्लेन क्रैश हो गया तो रखा जाता है कुछ बैग, तो उसको पहन के फिर नीचे लैंड होते हैं, पैराशूट जैसे होते हैं, पैराशूट नहीं होता है मतलब पैराशूट को देखिए वैसे ही वो रहता है, वो भी नीचे लैंड होता है। और वैसे ही शिप में भी एक्स्ट्रा बोट्स होते हैं जो मतलब रखे जाते हैं सेफ्टी के लिए कि अगर शिप डूब गई तो उस पर पैसेंजर को बैठा के वो बराबर उनको जहाँ पहुँचना है वहाँ पहुँचा देंगे, सेफ्टी के लिए रखा जाता है। बट जो शिप बिल्डर थे टाइटेनिक के, वो इतना श्योर थे कि ये शिप कभी नहीं डूबेगी, तो वो लोग ने बहुत कम लाइफ बोट रखा था शिप में, क्योंकि उनको तो पता था ये शिप नहीं डूबेगी, तो इसीलिए उन्होंने बहुत कम लाइफ बोट रखा था।
बट वो शिप तो एंड में तो डूब गई। तो चलिए देखते हैं। The journey was very comfortable. The passengers was very proud because they were traveling the best ship in the world. They felt safe. तो फिर फिर वो जर्नी स्टार्ट हो गई। जर्नी बहुत कंफर्टेबल थी, एकदम आराम से जा रही थी, जर्नी चल रही थी। और जो पैसेंजर बहुत प्राउड फील कर रहे थे क्योंकि वो लोग सबसे बेस्ट शिप वर्ल्ड में वर्ल्ड में सबसे बेस्ट शिप में बैठे हुए थे। बहुत लग्जरी शिप थी, मैंने बोला ना आपको। वो सोचिए वो वो शिप में बैठे थे, उनको बहुत प्राउड फील कर रहे थे और लोगों को सेफ़ लग रहा था, उनको लग रहा था ये शिप बहुत सेफ़ है। Then came the night of fourteenth April. ये ये सब याद रखिए आप डेट अगर एग्ज़ाम में पूछा जाए कि ऐसा ऐसा सिचुएशन कौन से डे में हुआ था तो आप लिख सकते हैं फोर्टीन अप्रैल के नाइट में हुआ था। तो सब याद रखिए आप, मेन है। तो स्टार्ट करते हैं। Then came the night of fourteenth April. The sky was clear and the sea was calm. Many of the passengers were asleep. Captain Smith knew that there were icebergs nearby. So he told a man to keep a watch from the top of the ship. Suddenly, तो चलिए पहले इतना ही देखते हैं। फिर एक रात आई फोर्टीन अप्रैल की, जिसमें पूरा स्काई क्लियर था, कोई खतरा जैसा नहीं था, एकदम क्लियर स्काई था। और जो सी था वो भी एकदम क्लियर था, कुछ क्लेम मतलब कुछ वो नहीं था जैसे खतरा कुछ नहीं था, सब बराबर था जैसे होता है। और बहुत सारे पैसेंजर सो गए थे। और कैप्टन स्मिथ को पता था कि यहाँ बहुत सारे आइसबर्ग होते हैं, तो इसने उसने एक मैम को बोला था कि तुम ना नज़र रखो शिप के ऊपर से। एक उस आइसबर्ग आपको दिखाती हूँ, देखिए ऐसा हो, रुकिए मैं दिखाती हूँ, देखिए आइसबर्ग ऐसा होता है, देखिए आइसबर्ग है ये। ये देखिए ये सब आइसबर्ग है। ये देखिए ये है सी और और ये देखिए ये अंटार्कटिका का है। और ये देखिए आइसबर्ग ऐसा रहता है, पूरा बहुत बड़ा एकदम वो रहता है, किसका आइस का बना रहता है। तो आगे देखते हैं।